तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Tale of Three Villages. ये एक कहानी है और ये आपके Telanaga बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस में है। तो दोस्तों हम इसे स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके Telanaga बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं और बहुत सारे चैप्टर्स के ऊपर मैंने पहले से ही वीडियो बना रखे हैं। तो अगर आपने उन सभी वीडियोस को नहीं देखा तो आप सिंपली ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे। वरना दोस्तों आप हमारे चैनल में जाएं और प्लेलिस्ट चेक करें। और हाँ, साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो Subscribe कर दियो। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस स्टोरी में तीन विलेजेस की कहानी है, तो हम एक एक कर कर तीनों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला विलेज है कोको विलेज। ये नाइजीरिया में है, मीन्स साउथ अफ्रीका में। तो दोस्तों ये जो विलेज है, इस विलेज में एक बंदा रहता है जिसका नाम है मिस्टर संडे नाना। जी हाँ, बहुत ही अजीब सा नाम है, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इसकी एक वाइफ है और इसके चार छोटे-छोटे बच्चे हैं। तो दोस्तों इसका जो घर है वो बना हुआ है मड से। जी हाँ, मिट्टी का इसका घर है और इसके घर के आसपास बहुत सारे मुर्गियाँ हैं। जी हाँ, बहुत सारे चिकन्स है और ये जो मुर्गियाँ हैं ना, ये इसी के हैं। और इनके घर के बाहर तीन लार्ज मेटल ड्रम्स है। अब ये ड्रम्स क्यों? क्योंकि दोस्तों इन ड्रम्स में पानी रहता है और इन्हीं पानी को ये यूज़ करते हैं। तो अब इस ड्रम का जो कलर है ना, वो फ्लैकिंग हो गया, मीन्स इसका कलर उड़ गया। तो ये जहाँ रहते हैं वहाँ से 200 मीटर दूर एक नदी है और दोस्तों उस नदी के पास ना टैंक रखा रहता है। और ये जो टैंक है ना, ये पिरामिड के शेप में है। जी हाँ, पिरामिड के शेप में है। और ये सभी ड्रम्स जो है वो स्काई को छू रहे हैं। जी हाँ, आपके बुक में कहा गया है रीचिंग स्काई। इसका मतलब सिर्फ एक ही निकलता है दोस्तों कि ये जो ड्रम्स है ये बहुत ही लंबे हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर जितने भी ड्रम्स है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के हैं, जैसे कि grey, dark green, bright orange etcetera. तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी ड्रम्स थे ना, उनमें से कुछ ड्रम्स बर्स्ट हो गया है, मतलब कि कुछ ड्रम्स जल गए हैं। अच्छा, ये जला कैसे वो मैं आपको अभी बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर एक बंदा है जिसका नाम है थॉमस। तो ये बंदा अब आता है इस गांव में, ये वीकेंड में यहाँ पर आया हुआ है। तो ये यहाँ पर आकर सभी को बताता है कि इन ड्रम्स में पॉइजन है। जी हाँ, ये जो ड्रम्स है ना, इन सभी ड्रम्स में पॉइजन है और इसका पानी सभी लोग यूज़ करते थे। तो दोस्तों ऑलरेडी यहाँ पर तेरह लोग मर चुके हैं। जी हाँ, तेरह लोग मर चुके थे, लेकिन सभी को पता नहीं था कि ये इस पानी की वजह से है, लेकिन अब सबको पता चल गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मिस्टर संडे नाना है ये बताते हैं कि इनका जो एल्डर ब्रदर है ना, वो भी इससे मर चुका है।
सो ये हो गया पहले विलेज का बात। अब दोस्तों हम बात करेंगे दूसरे गांव के बारे में। तो दूसरे गांव का नाम है पोनी मानथुरी विलेज। ये कहाँ है दोस्तों? यह है इंडिया में और इंडिया के कोलकाता में है। तो दोस्तों इस विलेज में अभी जो फील्ड्स हैं, मतलब कि जितना भी खेत है ना, सभी हरा भरा है। तो यहाँ पर एक औरत है, ये औरत अभी सन मीन्स मॉर्निंग सन में एक फील्ड में खड़ी है। तो अचानक से ये गुस्सा हो जाती है। क्यों? क्योंकि ये देखती है कि यहाँ पर एक बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग से बहुत ही मोटा मोटा धुआं निकल रहा है। मोटा धुआं मतलब दोस्तों बहुत गहरा धुआं। तो अब यहाँ पर पता चलता है कि ये जो है ये एक फैक्ट्री है और इस फैक्ट्री में लेदर के शूज़ बनते हैं, हैंडबैग्स बनते हैं और लेदर के कपड़े बनते हैं। तो अब इनसे यानी कि ये जो जिसका फैक्ट्री था उससे पूछा जाता है कि ये क्यों खुला, तो ये बताते हैं कि हमने यहाँ खोला है इससे इससे कि हम सभी इससे हम सभी रिच हो जाएंगे और यहाँ पर जितने भी लोग हैं ना वो सभी रिच हो जाएंगे और इससे रोज़गार बढ़ेगा, मीन्स एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। अब एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ेगा दोस्तों? ये जो फैक्ट्री है ना, इसके जो ओनर है वो यहाँ के इंसानों को, इंसानों मतलब यहाँ के जो जितने भी मेन है ना, उन्हें काम देंगे। जी हाँ, उन्हें जॉब्स देंगे। तो इससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ा ना। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये फैक्ट्री वाले ने चापलूसी किया, इसने इसका एडवांटेज तो बता दिया लेकिन डिसएडवांटेज नहीं बताया, जो कि एडवांटेज से बड़ा है। डिसएडवांटेज क्या है दोस्तों कि यहाँ पर जो लेदर बनते हैं ना वो एनिमल के स्किन को जलाकर बनते हैं। तो इस फैक्ट्री में बहुत सारे केमिकल्स का यूज़ होता है, जैसे कि आर्सेनिक, क्रोमियम, कैडमियम और भी केमिकल्स है दोस्तों। तो इन्होंने सिर्फ एडवांटेज बताया, डिसएडवांटेज नहीं बताया। तो अगर यहाँ पर ये फैक्ट्री चलेगा तो इससे विलेज को बहुत ही हानि पहुँचेगी। तो दोस्तों ये था दूसरे विलेज का बात। अब हम बात करते हैं तीसरे विलेज के बारे में। तो तीसरे विलेज का नाम है वोरोबायो विलेज और ये यूक्रेन में है। तो दोस्तों अभी सैटरडे का दिन है और यहाँ पर गर्मी बहुत है। तो दोस्तों यहाँ पर एक वीमेन है, तो ये औरत जो है ना, इसके जितने भी बच्चे हैं और भी जो बच्चे हैं ना, वो सभी बाहर में खेल रहे हैं और ये सभी डस्ट से यानी कि धूल से खेल रहे हैं। तो इन बच्चों के पास एक लाउड स्पीकर वैन आता है और ये वैन ज़ोर ज़ोर से कहता है कि सभी बच्चे अपने अपने घर चले जाए। तो सभी बच्चे घर चले जाते हैं। तो दोस्तों अब एक हफ्ते बाद जो जो बच्चे खेल रहे थे ना, वो सभी वॉमिटिंग करने स्टार्ट कर देते हैं और इन बच्चों का जो हेयर है वो वो सभी गिरने लगता है। ये खाना भी नहीं खाते हैं अब, क्योंकि ये बीमार हो चुके हैं और ये सभी पतले हो चुके हैं। तो दोस्तों अब यहाँ से दो हफ्ते के बाद तीन बच्चे मर जाते हैं। जी हाँ, तीन बच्चे मर जाते हैं और ये तीनों बच्चा इसी वेमेन का था। और फिर ये औरत बहुत ही रोती है, एज ऑब्वियसली जैसा कि होता। और दोस्तों फिर उसके बाद से इस विलेज को कहा जाने लगा घोस्ट टाउन और फिर यहाँ पर कोई भी नहीं रहता है और यहाँ के जितने भी फील्ड्स है वो सभी बंजर बन चुके हैं और यहाँ पर अब खेती बाड़ी भी नहीं होता। तो दोस्तों यहीं पर चैप्टर एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको अच्छे से ये चैप्टर समझा दिया। और हाँ दोस्तों, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले।